नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीन मिश्र। आइए जानते हैं 28 अक्टूबर का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात पंचांग की। 28 अक्टूबर 2021 दिन बृहस्पतिवार, कार्तिक मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है और सप्तमी तिथि रहेगी बारह बजकर उनचास मिनट तक। इसके बाद फिर अष्टमी तिथि शुरू हो जाएगी। पुनर्वसु नक्षत्र होंगे सुबह नौ बजकर बयालीस मिनट तक, फिर पुष्य नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा कर्क राशि में गोचर कर रहे हैं और भगवान सूर्य तुला राशि में विराजमान हैं। अभिजीत मुहूर्त, ऐसा मुहूर्त जिसमें आप शुभ काम, महत्वपूर्ण काम कर सकते हैं, उसका समय है सुबह ग्यारह बजकर बयालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। इस समय में आप जो भी इम्पोर्टेंट वर्क करना चाहते हैं, महत्वपूर्ण काम करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं। आपका जो काम है वो बनेगा, अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। अभिजीत मुहूर्त में किए गए कार्य सफल होते हैं। राहु काल का समय है एक बजकर अट्ठाईस मिनट, यानी दोपहर एक बजकर अट्ठाईस मिनट से लेकर के दोपहर दो बजकर बावन मिनट तक। राहु काल का समय शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए इस समय में कोई भी महत्वपूर्ण कार्य आप ना करें। यदि कोई इम्पोर्टेंट काम करना है तो वो इस समय करने से बचना है। यदि इस समय कोई महत्वपूर्ण काम किया तो हो सकता है उसके उतने अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त ना हो। तो इसलिए शुभ काम करेंगे अभिजीत मुहूर्त में और राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण काम करने से बचेंगे। लेकिन अगर आप डे टू डे एक्टिविटी करते हैं, कोई काम आपका रेगुलर का है, दैनिक वर्क है, तो वो कर सकते हैं, परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं कि राहु काल में बिल्कुल खाली बैठे रहना है। अब बात दिशाशूल की। दिशाशूल का मतलब ये है कि इस दिशा की यात्रा करने से बचें। तो आज के लिए जो दिशाशूल है वो है दक्षिण दिशा। तो 28 अक्टूबर के दिन दक्षिण दिशा की यात्रा करने से बचें। इस दिशा की दिशा में की लंबी दूरी की यात्रा से आपको बचना है। यदि शॉर्ट डिस्टेंस की जर्नी करनी है तो आप कर सकते हैं, शॉर्ट डिस्टेंस की जर्नी से कोई परेशानी नहीं है। लेकिन लंबी जर्नी, लॉन्ग डिस्टेंस की जर्नी यदि आपको करना है तो इससे बचना होगा। दक्षिण दिशा की लंबी दूरी की यात्रा से बचें और बाकी दिशाओं की तरफ यात्रा पर आप जा सकते हैं। दक्षिण दिशा की तरफ यात्रा करना शुभ नहीं माना जाएगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं और राशिफल की बात करते हैं। सबसे पहले मेष राशि की बात। चंद्रमा मेष राशि से चौथे घर में गोचर कर रहा है और मेष राशि का स्वामी मंगल तुला राशि में विराजमान है। आपका दिन शुभ है। कुछ नया करने की योजना बनेगी। समय अनुकूल है। कार्यों में सफलता मिलेगी। जो भी आप काम करेंगे उसमें अच्छी सफलता प्राप्त होगी। घरेलू परेशानियां हल होंगी। यदि कोई परेशानी आपकी चली आ रही थी तो उसके हल होने का समय है, तो धैर्य से अपने काम करिएगा। रिश्तेदारों से मतभेद दूर होंगे। आपके रिलेटिव यदि आपके आसपास रहते हैं और उनसे कोई मतभेद हैं तो वो भी दूर होंगे। तो कुल मिलाकर समय बहुत अच्छा है मेष राशि वालों के लिए। आप क्या जो है करें जिससे कि आपका दिन और बेहतर हो, ये भी आपको बताते हैं। पहले जान लीजिए शुभ रंग क्या है। शुभ रंग है आपके लिए हल्का पीला। हल्के पीले रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो आपका लक और बढ़ जाएगा, कार्यों में सफलता मिलने के चांसेस और बढ़ जाएंगे। जो हमारा लकी कलर होता है ना, वो लक को बढ़ाता है, इसलिए कोशिश करना चाहिए कि अपना लकी कलर पहन करके काम पर जाएं। तो मेष राशि वाले आज हल्के पीले रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएं तो आपके लिए लक बढ़ाने वाला होगा, ये कलर उन्नति कराने वाला होगा। उपाय क्या करें? पांच पीले फल गरीबों को दान करें। पीले फल में जैसे केला मिल जाएगा आपको, इजीली अवेलेबल होता है केला, कहीं भी जाएंगे बनाना आपको इजीली मिल जाएगा। पांच केला ले लीजिए और गरीबों को बांट दीजिए। ये उपाय करने से परेशानियां दूर होंगी और कार्यों में आपको सफलता की प्राप्ति होगी। बात वृष राशि की। वृष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा दिन? देखिए, चंद्रमा वृष राशि से तीसरे घर में गोचर कर रहा है और वृष राशि का स्वामी शुक्र वृश्चिक राशि में विराजमान है। आपका उत्साह बढ़ेगा, धन की प्राप्ति होगी। धन आगमन के लिए यह समय बहुत अच्छा है। दिन बहुत अच्छा बीतेगा। परिवार वालों से भी आपको सहयोग मिलेगा। पूरा पॉजिटिव होकर के अपने काम पर लगे रहिए, पैसा भी मिलेगा और काम भी पूरे होंगे। घर परिवार वाले भी आपकी बात सुनेंगे, समझेंगे और सहयोग प्रदान करेंगे। तो वृष राशि वालों के लिए समय अच्छा है, बस पूरी एनर्जी का उपयोग अपने काम पर करना है सकारात्मक सोच के साथ। शुभ रंग है आपके लिए केसरिया। केसरिया रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो लक बढ़ेगा। यदि मान लीजिए केसरिया रंग की ड्रेस नहीं है तो आप रुमाल भी अपने पास रख सकते हैं। शुभ रंग की रुमाल भी आप अपने पास रख सकते हैं। तो केसरिया रंग की रुमाल अपने जेब में रखिए, फिर काम पर जाइए, तो वो भी आपके लक को बढ़ाएगी।
उपाय क्या करें? किसी गरीब को एक किलो चीनी का दान करें तो आप देखेंगे कि आपके मन में अगर किसी भी तरह की टेंशन है वो दूर होगी और कार्यों में सफलता मिलेगी। तो किसी गरीब को आप एक किलो चीनी का दान सुबह सुबह कर लीजिएगा अपना महत्वपूर्ण काम करने से पहले, तो आपके लिए बहुत ही शुभ रिजल्ट मिलेंगे। बात करते हैं मिथुन राशि की। चंद्रमा मिथुन राशि से दूसरे घर में गोचर कर रहा है और मिथुन राशि का स्वामी बुध कन्या राशि में विराजमान है। परिवार में सुख बढ़ेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में यदि कोई बाधा आ रही है तो वो बाधाएं दूर होंगी। धन की प्राप्ति होगी, धन आपको कहीं से प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। धन को लेकर के जो टेंशन है वो दूर होगी। स्थिति आपकी धीरे धीरे करके अनुकूल होती जा रही है, आर्थिक स्थिति में सुधार होता जा रहा है, इसलिए मन में किसी भी प्रकार की टेंशन मत रखिएगा। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम। क्रीम कलर के कपड़े पहनकर जाएंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? किसी मंदिर में तीन पैकेट धूप का दान करें। धूप जानते हैं आप, सुगंधित धूप जो होती है ना, जो आप मंदिर में पूजा के समय जलाते हैं, वही धूप ले लीजिए तीन पैकेट और किसी मंदिर में दान कर दीजिए। पंडित जी से निवेदन करिए कि जब वो पूजा करें तो वो धूप जो है अवश्य जलाएं। तो आप देखेंगे जब मंदिर में धूप जलेगी, उसकी सुगंध फैलेगी, तो आपके जीवन में भी पॉजिटिविटी बढ़ेगी और उन्नति के रास्ते बनने लगेंगे। तो इस अच्छे से उपाय को करने से आपके जीवन में शुभता और बढ़ेगी। कर्क राशि, चंद्रमा कर्क राशि में ही गोचर कर रहा है और कर्क राशि का स्वामी स्वयं चंद्रमा ही है। तो क्या बन रहे हैं सितारों के संयोग आपके लिए? आपका मान यश बढ़ेगा, टेंशन दूर होगी। मन में यदि किसी प्रकार की टेंशन चली आ रही है तो उससे राहत मिलेगी, वो दूर होगी। धन लाभ होगा, धन आपको कहीं से प्राप्त हो सकता है, किसी भी रूप में धन की प्राप्ति हो सकती है। यदि कोई काम अधूरे हैं तो उनके पूरे होने का भी योग बना हुआ है। अधूरे काम आपके पूरे होंगे। बस मन लगाकर अपना काम करिएगा, आलस्य नहीं दिखाना है, काम को पूरा करने की कोशिश करना है। तो आप कोशिश करना शुरू करिए, आपके अधूरे काम भी पूरे हो जाएंगे। शुभ रंग है पीला। पीले रंग के कपड़े पहनकर काम पर जाएंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? किसी गरीब को आप एक किलो तेल का दान करें। कौन सा तेल? खाने पीने का जो तेल होता है, जो आप सब्जी बनाने में, घर में कोई भी भोजन बनाने में प्रयोग कर सकें, ऐसे तेल का दान किसी गरीब को करेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। कर्क राशि वालों के जीवन में जो कष्ट हैं वो दूर होंगे और शुभता बढ़ेगी। तो आप किसी नीडी पर्सन को, ज़रूरतमंद को ही दान करना चाहिए, तो किसी ज़रूरतमंद को दान आप कर सकते हैं। बारी आ गई सिंह राशि की। सिंह राशि वालों के लिए क्या है सितारों के संकेत? देखिए, चंद्रमा सिंह राशि से बारहवें घर में गोचर कर रहा है और सिंह राशि का स्वामी सूर्य तुला राशि में विराजमान है। आज अनजान लोगों के साथ मीटिंग होगी, मन की जो चिंता है वो दूर होगी, बड़े बुजुर्गों की मदद से आपके काम बनेंगे। जो लोग व्यापार कर रहे हैं, व्यापार से जुड़े हुए काम पूरे होते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी व्यापार से जुड़े कामों के पूरे होने का योग बना हुआ है। तो समय सिंह राशि वालों के लिए अच्छा है। बस आप जो भी डिसीजन लें, सोच समझ करके लें, किसी भी चीज़ में जल्दबाजी दिखाने से बचेंगे तो अच्छा रहेगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का लाल। तो हल्का लाल रंग के कपड़े पहनकर काम पर जाएंगे तो लक आपका और बढ़ जाएगा। उपाय क्या करें? किसी गरीब को एक किलो चने की दाल का दान करें तो आपके लिए शुभ रहेगा। आपके मन में जो परेशानी है, टेंशन है, वो दूर होगी, जीवन में शुभता और बढ़ेगी। बारी आ गई अब कन्या राशि की। चंद्रमा कन्या राशि से ग्यारहवें घर में गोचर कर रहा है और कन्या राशि का स्वामी बुध स्वयं कन्या राशि में विराजमान है। सितारों के संकेत ऐसे हैं कि यदि आप यात्रा पर जा रहे हैं तो यात्रा की योजना अवश्य बनेगी, कहीं टूर में जाने का मन करेगा और उस यात्रा से आपको लाभ भी होगा। मन में चंचलता बढ़ेगी, कहीं से धन की प्राप्ति होगी। धन लाभ के लिए अगर आप अपने प्रयास को और बढ़ा देंगे तो और धन आपको प्राप्त होगा। यानी कुल मिलाकर के पूरी मेहनत से अपने काम को करना है कन्या राशि वालों को, ताकि आप अच्छा धन प्राप्त कर सकें, उन्नति के मार्ग पर आगे बढ़ सकें। तो समय आपके लिए अनुकूल है, बस आप आगे बढ़ते रहिए, पॉजिटिव सोच के साथ पूरी मेहनत से काम करते रहिए। शुभ रंग है आपके लिए हल्का लाल। तो हल्का लाल रंग का कपड़ा पहन करके, ड्रेस पहन करके काम पर जाइए तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? किसी मंदिर में दो किलो चावल का दान करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। चावल का दान करने से जीवन में शुभता और बढ़ेगी।
तुला राशि, चंद्रमा तुला राशि से दसवें घर में गोचर कर रहा है और तुला राशि का स्वामी शुक्र वृश्चिक राशि में विराजमान है। दिन भर काम में व्यस्त रहेंगे, लोग आपके काम की तारीफ करेंगे। स्वास्थ्य को लेकर के टेंशन रहेगी, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। यदि कोई दवाई ले रहे हैं तो समय पर अवश्य लेते रहिएगा। यदि बहुत ज़्यादा परेशानी लगे तो डॉक्टर से सलाह लेने में देरी मत करिएगा। मानसिक तनाव थोड़ा बढ़ेगा। देखिए, जब मानसिक तनाव बढ़ता है ना तो स्वास्थ्य पर भी असर पड़ता है, इसलिए कोशिश करिए कि टेंशन ना बढ़ने पाए, अपने मन को शांत रखने का प्रयास करिए। शुभ रंग है आपके लिए केसरिया। केसरिया रंग के कपड़े पहनिए या केसरिया रंग की रुमाल अपने जेब में रखकर काम पर जाएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। उपाय क्या करें? माँ लक्ष्मी को इत्र अर्पित करेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपकी इच्छा पूर्ण होगी। वृश्चिक राशि, चंद्रमा वृश्चिक राशि से नौवें घर में गोचर कर रहा है और वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल तुला राशि में विराजमान है। क्या है सितारों के संकेत आपके लिए? धन लाभ के योग बन रहे हैं, यानी पैसा आपको प्राप्त होगा, भाग्य का साथ मिलेगा। भाग्य का यदि साथ मिल जाए ना तो बहुत सारे काम पूरे हो जाते हैं, तो आपके लिए भाग्य का साथ मिलेगा। सीनियर अधिकारियों के सहयोग से वृश्चिक राशि वालों के काम बनेंगे। सुख के साधनों में वृद्धि होगी। कुल मिलाकर के वृश्चिक राशि वालों के लिए समय बहुत शुभ है। आज के दिन का लाभ उठाइए, अपने महत्वपूर्ण कार्य आप कर सकते हैं, उनके अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। शुभ रंग है आपके लिए लाल। लाल रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? लाल फल का दान किसी गरीब को करें तो आपके जीवन में शुभता और बढ़ेगी। धनु राशि, चंद्रमा धनु राशि से आठवें घर में गोचर कर रहा है और धनु राशि का स्वामी बृहस्पति मकर राशि में है। आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कहीं घूमने जाने की योजना बनेगी, प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी, अपने मन की बात आप कह सकते हैं। तो धनु राशि वालों के लिए समय अनुकूल है, इस अच्छे समय का लाभ उठा लीजिए। शुभ रंग है आपके लिए बादामी। तो बादामी रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे या बादामी रंग की रुमाल अपने जेब में रखकर काम पर जाएंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? भगवान विष्णु की आरती करें अपने घर के मंदिर में।
आप भगवान विष्णु का यदि चित्र है तो स्थापित कर लीजिए, चित्र या मूर्ति है तो अच्छी बात है, छोटी सी मूर्ति होनी चाहिए। तो क्या करना है आपको, आरती की पुस्तक ले लीजिए, घी का दीपक जला जला लीजिए और भगवान विष्णु की आरती करिए। कोशिश करें कि आरती में अपने परिवार के लोगों को अवश्य शामिल करें। आरती के बाद भगवान विष्णु को प्रणाम करिए और यदि आपके घर में कुछ भोग है तो फल का भोग लगा सकते हैं, मिश्री का भोग लगा सकते हैं, जो अवेलेबल है उसका भोग लगाइए और फिर सबको प्रसाद बांटिए। फिर अपने काम पर जाइए, आप देखेंगे जीवन में शुभता बढ़ेगी, आपके काम बनेंगे। मकर राशि, चंद्रमा मकर राशि से सातवें घर में गोचर कर रहा है और मकर राशि का स्वामी शनि मकर राशि में ही विराजमान है। परिवार में सुख बढ़ेगा, लोग आपकी बात मानेंगे। ये बहुत बड़ी बात होती है कि हम जो कहें लोग बात माने, तो लोग आपकी बात मानेंगे। उन्नति के नए रास्ते आपके लिए बनेंगे। बस उधार लेन देन से बचें। उधार ना किसी से लेना है ना उधार किसी को देना है। यदि आपने किसी से उधार ले लिया तो टेंशन रहेगी इसको कैसे चुकाएं, चुकाने में हो सकता है परेशानी आए। और यदि उधार किसी को दे दिया तो हो सकता है कि जो पैसा आपने उधार दिया है उसको मिलने में काफ़ी समय लग जाए। इसलिए मकर राशि वाले उधार लेन देन से बचें। शुभ रंग है आपके लिए सफ़ेद। सफ़ेद रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो लक आपका और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, पीले फल का दान गरीबों को करेंगे तो बहुत शुभ रहेगा आपके लिए। कुंभ राशि, चंद्रमा कुंभ राशि से छठे घर में गोचर कर रहा है और कुंभ राशि का स्वामी शनि मकर राशि में है। कोर्ट केस में आपको विजय मिलेगी। जो छात्र परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनको परीक्षा में सफलता मिलेगी। यदि आपका कोई एग्ज़ाम है आज तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। बस पूरे मन से सकारात्मक सोच के साथ आप परीक्षा दीजिएगा, मन की चिंता दूर होगी। यदि कुंभ राशि वालों के मन में किसी भी तरह की टेंशन है वो आज दूर होगी। तो समय आपके लिए अनुकूल है। शुभ रंग क्या है आपके लिए? क्रीम। क्रीम कलर की ड्रेस पर ड्रेस पहनकर काम पर जाइए तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, भगवान विष्णु की आरती करके दिन शुरू करिए तो भगवान विष्णु की कृपा से आपके जीवन में शुभता और बढ़ेगी। मीन राशि, चंद्रमा मीन राशि से पांचवें घर में गोचर कर रहा है और मीन राशि का स्वामी बृहस्पति मकर राशि में विराजमान है। संतान से आपको खुशी मिलेगी, नई नौकरी के ऑफर मिलेंगे, अधिकारी आपसे प्रसन्न रहेंगे।
किसी की आलोचना ना करें। आलोचना करने से आपके अंदर नेगेटिविटी बढ़ सकती है, इसलिए किसी की भी आलोचना करने से कोई लाभ होने वाला नहीं है, बल्कि नुकसान ही होगा। इसलिए पूरा समय अपने काम पर लगाएं, अपने आप को कैसे डेवलप करें उस पर ध्यान देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शुभ रंग है आपके लिए पीला। पीले रंग की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी का पूजन करें, उनको प्रणाम करें, उनसे जो भी मन में भाव है निवेदन करें, उनकी कृपा से आपके जीवन में शुभता और बढ़ेगी। अब वक्त हो चला है आज के विषय का। आज आपको बताएंगे नज़र दोष से बचने के लिए क्या उपाय करें। बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कमेंट बॉक्स में कि नज़र लग जाती है, बार-बार नज़र लग जाती है, तो नज़र दोष से बचने के लिए क्या करें। देखिए, नज़र बच्चों को भी लगती है और बड़ों को भी नज़र लगती है। तो यदि आपको ऐसा लगता है कि आपको नज़र लग जाती है या आपके बच्चे को नज़र लग जाती है या आपके परिवार में कोई भी है जिसको बार-बार नज़र लग जाती है, तो क्या उपाय करें? तो आपको कुछ उपाय बता रहे हैं, इनमें से जो अच्छा लगे वो कर लीजिएगा। एक नींबू ले लीजिए और उसे सिर से पैर तक 7 बार घुमाएं और घुमाने के बाद नींबू को बाहर फेंक दें। ऐसा करने से नज़र दोष जो है शांत हो जाएगा। तो एक उपाय ये कर सकते हैं। और जब ये उपाय कर रहे हों उस समय पूजा वाली जो घंटी होती है ना, जो आप पूजा के समय बजाते हैं, वो घंटी बजाते जाइएगा तो नज़र दोष का जो इफेक्ट है वो धीरे-धीरे कम हो जाएगा। ये नींबू का जो उपाय है बहुत कारगर है और इससे बहुत लोगों को लाभ हुआ है और ये उपाय बहुत प्राचीन है, बहुत समय से चला आ रहा है, लोग इसका लाभ उठा रहे हैं, तो आप भी इसका लाभ उठा सकते हैं, नज़र दोष से मुक्ति पा सकते हैं। नींबू को क्या करना है, जैसे आपने जब नज़र उतार ली, इसके बाद नींबू को दो भागों में काट लीजिए और काट करके घर से दूर फेंक दीजिएगा तो अच्छा रहेगा। और क्या करना चाहिए, यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके घर में नेगेटिव एनर्जी है या आपके ऑफिस में नेगेटिव एनर्जी है, ऑफिस में कुछ काम नहीं हो पा रहा है, बहस लड़ाई झगड़ा ज़्यादा होती है, तो ये उपाय आप घर में कर सकते हैं। यदि घर में नेगेटिव एनर्जी लगे या ऑफिस में नेगेटिव एनर्जी लगे तो वहाँ भी कर सकते हैं। क्या करना है आपको, लोबान आता है, लोबान मार्केट में पूछेंगे तो मिल जाएगा, या गूगल ले लीजिएगा, उस, उसमें उसको आग से जला लीजिए और उसका धुआं पूरे घर में यदि ऑफिस में परेशानी है तो पूरे ऑफिस में आप घुमाइए और थोड़ा ज़्यादा देर तक घुमाते रहिए ताकि जो धुआं है वो फैल जाए एक बार वहाँ। फिर धुआं तो अपने आप निकल जाएगा, जहाँ भी उसको विंडो मिलेगी वहाँ से निकल जाएगा, पर एक बार धुआं वहाँ फैल जाने दीजिए, वो धुआं सारी नेगेटिविटी को खींच करके ले जाएगा और उसके बाद आप देखेंगे आपको काफ़ी राहत महसूस होगी। तो ये उपाय भी आप आजमा सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने आजमाया है, उनको लाभ हुआ है, तो आपको भी लाभ हो सकता है। और क्या करें, देखिए, शाम को प्रतिदिन मिट्टी के दिए में सरसों या तिल के तेल का दीपक जला करके घर में घुमाकर बाहर के द्वार में बाईं ओर रख दें और हर दिन नए दीपक का प्रयोग करें, तो आपके घर में शांति रहेगी। यदि आपके घर में नज़र दोष की वजह से कोई परेशानी है तो वो समस्या दूर हो जाएगी। तो ये उपाय भी आप कर सकते हैं, बस दिया बदलते रहिएगा, उसी दिए का प्रयोग प्रतिदिन मत करिएगा। और क्या करना चाहिए, यदि घर या ऑफिस में शाम के ढलते ही मुख्य द्वार पर रोशनी का पूरा प्रबंध करें, यानी अंधेरा नहीं हो, तो उससे भी नेगेटिविटी दूर भाग जाती है। रात में जो आपका मेन गेट है ना, वहाँ पे लाइट जलने दीजिएगा। यदि लाइट नहीं लगी है तो लाइट लगवा लीजिएगा। अगर वहाँ अंधेरा रहता है तो कई बार नेगेटिव एनर्जी मेन गेट के आसपास जहाँ उसे जगह मिलती है वहाँ वो स्टोर कर जाती है। तो उससे बचने के लिए कोशिश करें कि मेन डोर के आसपास हमेशा लाइट जलती रहे, वहाँ अंधेरा ना रहे। रात में कोशिश करिएगा मेन डोर के पास एक लाइट अवश्य जला करके रखें। और क्या कर सकते हैं, देखिए, जिनको बार-बार नज़र लगती हो तो वो लोग अपने दाहिने हाथ में, दाहिने हाथ की कलाई में काला रेशमी धागा धारण करें। बढ़िया काले रंग का रेशमी धागा ले लीजिए और अपने दाहिने हाथ की कलाई में काला रेशमी धागा पहन लीजिए। जब धागा आपको लगे कि पुराना हो गया है, इसका रंग थोड़ा सा डल हो गया है, तो आप फिर नया धागा धारण कर सकते हैं। तो धागे को बदलते रहिएगा। कई महीने यूज़ करने के बाद क्या होता है कि वो धागा पुराना होने लगता है, तो ऐसे में आप धागे को बदल सकते हैं। और यदि नज़र दोष परेशान कर रहा है तो और क्या उपाय कर सकते हैं, घर के मुख्य द्वार के पास फूलों के गमले रखें और हरे पेड़ पौधे लगाकर रखें। ऐसा करने से जो नेगेटिव एनर्जी है वो घर में प्रवेश नहीं करती है। तो जो सुंदर सुंदर खिले हुए फूल हों उनके गमले रख सकते हैं, या आजकल बहुत सारे प्लांट ऐसे आते हैं जो हमेशा हरे हरे दिखते हैं, उन प्लांट्स को रख लीजिए। या अगर आपके घर के मेन गेट के पास जगह है तो वहाँ आप पेड़ भी लगा सकते हैं जिससे हमेशा ग्रीनरी रहे, उस तरह के पेड़ भी लगा सकते हैं। तो ऐसा करने से क्या होता है कि नेगेटिव एनर्जी आपके घर में प्रवेश नहीं करेगी। जैसे ही घर में नेगेटिव एनर्जी आएगी किसी भी माध्यम से, तो ये जो पेड़ पौधे हैं ना, ये नेगेटिव एनर्जी को आपके घर में घुसने नहीं देंगे, वहीं रोक लेंगे। तो नज़र दोष से बचने के लिए हमने आपको बहुत सारे उपाय बताए। इनमें से जो उपाय आपको अच्छा लगे वो उपाय आप आजमा सकते हैं, और यदि आप चाहें तो एक से ज़्यादा उपाय भी कर सकते हैं, उससे कोई हानि नहीं है। ये जितने भी आपको उपाय बताए हैं ये सरल हैं, इनको करने से आपको कोई भी हानि नहीं होगी, लाभ ही लाभ होगा। चलिए अब वक्त हो चला है आज के उपाय का। आज का उपाय क्या है? घर को नकारात्मक ऊर्जा से मुक्त करने के लिए क्या उपाय करें? बहुत सारे लोग पूछते हैं कि पंडित जी हमारे घर में नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, तो ऐसे में आप क्या उपाय करें, कोई सरल उपाय जिससे कि आपका ज़्यादा धन भी खर्च ना हो और नेगेटिव एनर्जी भी घर से दूर हो जाए। तो क्या करना है आपको कि रोली में घी मिला करके, रोली ले लीजिए एक कटोरी में, उसमें घी मिला लीजिए और अपने द्वार में जो आपका मेन गेट है वहाँ स्वास्तिक बना दीजिए। नेगेटिव ऊर्जा घर में जल्दी से प्रवेश नहीं करेगी, स्वास्तिक का इतना ज़्यादा प्रभाव होता है। बस आपको ध्यान रखना है कि द्वार के दोनों ओर स्वास्तिक बनाना है। तो जो आपका मेन गेट है उसके दोनों तरफ स्वास्तिक बना दीजिए। आप देखेंगे कि नेगेटिव एनर्जी आपके घर में अंदर आएगी ही नहीं। जब अंदर आएगी ही नहीं तो घर में नकारात्मक ऊर्जा नहीं बढ़ेगी। तो ये बहुत ही सरल उपाय है, बिना धन खर्च किए आपके घर में रोली भी होगी। यदि आप पूजा पाठ करते हैं, घर में मंदिर बना रखा है, और घी तो होता ही है सबके घर में, तो अच्छा घी वो लीजिएगा जो शुद्ध हो, जिस घी का प्रयोग आप भोजन में कर रहे हैं उस घी को नहीं लेना है। तो शुद्ध घी ले लीजिएगा, पूजा वाला घी, और रोली ले लीजिएगा और बढ़िया से अच्छे से घी में रोली मिला करके और स्वास्तिक मेन गेट के दोनों तरफ बनाइएगा। इससे आपको बहुत लाभ होगा, नेगेटिव एनर्जी आपके घर में नहीं आएगी। अगर कोई नज़र दोष वाला व्यक्ति ऐसा आता है जिसके नज़रों से नज़र लगती है, तो वो जैसे ही स्वास्तिक को देखेगा तो नज़र दोष वहीं ख़त्म हो जाएगी। अब वो घर में प्रवेश करेगा तो घर में नज़र किसी को नहीं लगेगी। तो आज के लिए बस इतना ही, कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।